हेलो दोस्तो आपका स्वागत है मारे यूटीब चैनल इंफर्मेटिव निब्बा में दोस्तो आज के स्वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रीठा के फायदे दोस्तो रीठा आयवलवेद की सबसे लोगप्री जड़ी भूटियों में से एक है यह प्राकृतिक सस्ते और पुना उपयोग किया जा सकने वाला योग्य प्राकृतिक उत्पाद है यह जब यह पानी के संपर्थ में आता है तो यह साबुन के समान बन जाता है इसलिए यह कई तरह के उद्देशियों के लिए प्रयोग किया जाता है जैसे कपड़े धोने से लेकर गहने चमकाने के लिए हम में से बहुत से लोग बालों के लिए इसके लाबों के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं हाला कि इसके फाइदे सिर्फ बालों तक सीमित नहीं है यह हमारे स्वास्त और तच्छा के लिए भी बहुत लापकारी है रीठा का पौधा 20 मीटर की उचाई तक बढ़ता है इसका साबुन के रूप में इस्तमाल उन जगों पर अधिक मात्रा में पाया जाता है जहां प्रत्यक वर्ष 150-200 मीटर सेंटी मीटर बारिस होती है यह पौधा केवल मिट्टी पर लगाया जा सकता है रीठा एक हाइपोलेरजनिक है जो बिलकुल गंधहीन और कपडों को नुकसान नहीं पहुँचाता है इसलिए यह व्यापक रूप से सफाई एजन्ट के रूप में उप्योग किया जाता है तो आईए जानते हैं रीठा के फाइदे के बारे में रीठा में प्राक्रितिक कंडिशनिंग गुण होते हैं जो आपकी तवचा को मॉस्चराइज करने में मदद करते हैं इसलिए यह तवचा के सुखे फन को रोकने में मदद करते हैं समवेदन सिल तवचा वाले लोग र रीठा से बने उत्पादों का उप्योग कर सकते हैं क्योंकि ऐसे उत्पाद किसी भी छती का कारण नहीं बनते रीठा एक बहुत ही अच्छे क्लींजर के रूप में काम करता है या आपकी त्वचा को सांथ और साफ करता है आप होम मेड फेस वास के रूप में भी इसका इस् आते हैं तो आज से ही आप इसका उप्योग शुरू कर दें दोस्तों रीठा 100% प्राक्रितिक उत्पाद होता है जो एकजीमा सोराइसिस जैसे कई त्वचा रोगों से निपटने में आपकी साहयता कर सकते हैं आप सिसुओं में डाइपर के चकत्ते का इलाज करने के लिए रीठा का उप्योग कर सकते हैं तुनिश्चित करें कि आप इसे प्रभावी छेत्र पर लगाने से पहले पैच टेस्ट करें दोस्तों रीठा बालों के विकास के लिए सर्व सेष्ट होता है इसलिए या प्राक्रितिक हेयर टॉनिक और बालों की समस्याओं का इलाज करने क और बालों की और तो प्राप्त्ट करने के लिए दुनिया भर में बालों और तवच्चा के देख भाल के करने वाले कई उत्पार में से एक अद्बूत घटक के रूप में उप्योग किया जाता है रीठा को रात बर भीगों कर रखे और फिर सेंपू बनाने के लिए सीका काई पाउडर के साथ मिक्स कर ले यह सेंपू जब निमेत अधार पर इस्तमाल किया जाता है तो यहां बालों को साफ करता है और इस फल में पाए जाने वाले विट हाली को कम लाओ पर रखो जब तक सभी रीठा जलना जाए अब लाओ बंद कर दें और एक घंटे के बाद इन जले हुए रीठा का चून बना ले अब 20 ग्राम रीठा पाउडर ले और इसे 20 ग्राम बबूल कत्था के साथ मिला है अब इस मिस्रन को एक ग्राम सुबा बीज ग्राम साम को मक्षन के साथ खाए और इसका बाद बीज या बावासीर के हर्बल उपचार का सबसे अच्छा उपाय है जोस्तों या नट्स भी कई रोगों रोग जनको जैसे साल्मोनेला और इकोली को बढ़ने से रोग कर आपकी प्रतिरक्षा प्रनाली को मजबूत करते ह आप रीठा की मदद से अपने सरीर की गर्मी को बनाए रख सकते हैं रीठा का रस पीने से आपके कोलेस्टरॉल के स्तर को नियंतरित करने में मदद मिलती है रीठा में एंटी ऑक्सिडेंट की मौजुदगी आपको कुछ हद तक कैंसर के खत्रे से भी बचाती है दोस्तों रीठा प्राकृतिक एंटीबायोटिक होते हैं इसलिए ये आपके रख सरकरा के स्तर को नियंतरित करने में सहयक होते हैं रीठा के सेवन से आपको दस्त और अपच से तुरंत राहत प्राप्त करने में मदद मिल सकती है इलाज माना जाता है रीठा का पानी सूजी हुई आ करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद